तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में टेस्ट मैच की शुरुआत 9 फरवरी से होने जा रही है और तैयारी दोनों ही टीमें जोरदार तरीके से कर रही है। लेकिन आपको बता दें कि रविचंद्रन अश्विन, जिनको कि you know हमें लगता है, SPORTS TALK को लगता है कि शायद सबसे बड़े मैच विनर आपके लिए होंगे, उनका एक बड़ा इंपॉर्टेंट बयान है। और जब उनसे पूछा गया, इनफैक्ट उनका खुद का एक YouTube चैनल है रविचंद्रन अश्विन का, जहां पर अपने फैंस के साथ में वो इंटरेक्शन करते हैं, और उनका एक बड़ा स्पेशल एक जवाब आया है। जब उनसे पूछा गया कि भाई ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कौन बल्लेबाज आपको लगता है कि सबसे ज्यादा रन बनाते हुए नजर आएंगे या सबसे डेंजरस बल्लेबाज है इंडिया के लिए, सबसे बेहतरीन काम करते हुए नजर आएंगे, तो ना तो उन्होंने rohit sharma का यानी कि कप्तान हिटमैन का नाम लिया और ना ही उन्होंने किंग कोहली का, virat kohli का नाम लिया। उन्होंने श्रेयस अय्यर का नाम लिया। उन्होंने कहा कि श्रेयस अय्यर जिस तरीके से टेस्ट मैचेस में परफॉर्मेंस कर रहे हैं, जिस तरीके से स्पिनर्स को खेलते हैं, rishabh pant के साथ में श्रेयस अय्यर मुझे लगता है कि सबसे डेंजरस बल्लेबाज हो सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखें तो ना तो rishabh pant हमारे लिए अवेलेबल हैं और ना ही पहले टेस्ट मैच में अब श्रेयस अय्यर हमारे लिए अवेलेबल हैं। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि जो दूसरे टेस्ट मैच की बात कही जा रही है कि जो दिल्ली में खेला जाएगा सत्रह तारीख से, सत्रह फरवरी से, वहां पर श्रेयस अय्यर के आने के चांसेस हैं। तो कम से कम उनके आने से team india और स्ट्रांग होगी। लेकिन नेवरदलेस हमारे पास में सूर्य कुमार यादव भी हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग है यह जानना कि ना तो virat kohli का उन्होंने नाम लिया, ना ही उन्होंने rohit sharma का नाम लिया। एंड आश्विन ने साफ तौर पर कहा कि श्रेयस अय्यर एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो कि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में सबसे डेंजरस तरीके से रन बनाते हुए नजर आ सकते हैं, सबसे खतरनाक बल्लेबाज हैं। और लगातार rishabh pant और श्रेयस अय्यर ने पिछले दो सालों से, एक डेढ़ सालों से भारतीय टीम के लिए खूब सारे रन बनाए हैं। तो मुझे भी लगता है कि इसमें कोई डाउट नहीं है, बड़े जबरदस्त बल्लेबाज है श्रेयस अय्यर, लेकिन नेवरदलेस अगर फिट नहीं है तो उनके रिप्लेसमेंट के तौर पर हमारे पास में सूर्य कुमार यादव हैं, वो भी बड़े खतरनाक है। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि रविचंद्रन अश्विन खुद ही सबसे बड़े मैच विनर हैं। पिछले दस सालों को अगर आप देखेंगे तो टेस्ट मैचेस में भारतीय टीम जो जीती है उसमें अश्विन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। और मेरे ख्याल से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ में रविचंद्रन अश्विन, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल हो गए, आपके कुलदीप यादव हो गए, तो ये गेंदबाजी लाइनअप ही आपको मैच जिताती हुई नजर आएगी। उमेश यादव हो गए, सिराज हो गए, शमी हो गए, क्योंकि गेंदबाजों पर थोड़ा सा मुझे ज्यादा यकीन है और वैसे भी बीस विकेट निकालना ये केक वॉक नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि गेंदबाज आपको यकीनन मैच जिताते हुए नजर आएंगे। लेकिन बल्लेबाजों को भी रन करना पड़ेगा। जैसे मैंने आपसे वादा किया कि virat kohli के बल्ले से दो सेंचुरी आएगी, देखते हैं कि क्या वो सही करते हैं या नहीं करते, क्या सेंचुरी लगा पाते नहीं लगा पाते। दो शतक virat kohli की इस सीरीज में जरूर लगाएंगे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, याद रखिएगा। लेकिन बने रहिए अपने SPORTS TALK के साथ में और अपना प्यार इसी तरीके से देते रहिए।